हम किसी का घर नहीं बचेगा। आपका भी नहीं बचेगा, मेरा भी नहीं बचेगा। इतिहास गवाह है कि जहाँ उनका बहुमत और राज आया, वहाँ गैर मुस्लिमों की कत्ल कन्वर्जन किया है, मारकर उनके घर लूट लिए हैं। उनको सम्मान लोकतंत्र तब चाहिए जब अल्पसंख्यक है, बहुसंख्यक है तब उनको शरिया और दारुल इस्लाम चाहिए।
ये भाई साहब हैं डॉक्टर प्रवीण तोगड़िया, आजकल पूरे देश में घूम रहे हैं। मंच इनके लिए सजाया जाता है, अंधभक्तों को इकट्ठा करके उनके दिमाग में भूसा भरवाया जाता है इनके द्वारा, हिंदुओं के त्यौहार को लपका जाता है, उसमें पंडाल डालकर इनको मुख्य अतिथि के तौर पर बुलवाकर नफरत परोसी जाती है इनके द्वारा। क्या कह रहे हैं कि भाई साहब देश में अब हिंदुओं का एक तरीके से आगे आने आने वाले समय में चलन खत्म ही हो जाएगा। मुसलमानों की जनसंख्या इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि वो शरिया कानून लागू कर देंगे। इन्होंने अब पानीपत में, हरियाणा का जो पानीपत शहर है, वहाँ पर इनका प्रोग्राम था। इन्होंने कहा कि पानीपत में पहले दाढ़ी टोपी दिखती नहीं थी और अब तो ये पार्कों को कब्जा करने लगे हैं। कौन? मुसलमान लोग। मेवात में मारने की हिम्मत आ गई है। जनसंख्या विस्फोट देखिए जबरदस्त तरीके से बढ़ रहा है और पाकिस्तान सा लग रहा है यहाँ पर पानीपत में तो खड़ा हो रहा है। संभल जाओ, हम में से कोई किसी का कुछ भी नहीं बचेगा। जनसंख्या विस्फोट इनकी जल्दी तरीके से इतनी स्पीडली इनकी हो रही है मुसलमान समुदाय की, जिसके कारण न तो व्यापार बचेगा, न संपत्ति बचेंगी, न हिंदुओं की बहन बेटियां बचेंगी। सुन लीजिए।
हरियाणा में कोई दाढ़ी टोपी दिखाई नहीं देती थी, अब तो पार्क कब्जे कर रहे हैं। मेवात में मारने की हिम्मत आ गई है। पानीपत में दिखाई देता है कि पाकिस्तान खड़ा हो रहा है और पूरे देश में जनसंख्या बढ़ रही है। खतरा था उनसे ज्यादा बढ़ रहा है। खतरा मानी क्या? हम किसी का घर नहीं बचेगा, आपका भी नहीं बचेगा, मेरा भी नहीं बचेगा। संपत्ति, खेत, व्यापार नहीं बचेगा।
आगे इन्होंने कहा कि इतिहास गवाह है, जहाँ जहाँ इनका राज आया है, जहाँ जहाँ ये बहुमत में रहे हैं, वहाँ पर इन्होंने दूसरे धर्म वालों का कत्लत कन्वर्जन किया है, उनकी बहन बेटियों पर आक्रमण किया है, कत्लेआम करके उनको मुस्लिम समुदाय के धर्म इस्लाम में कन्वर्ट कराया गया है। मुसलमान समुदाय के लोग इनको समान अधिकार तब चाहिए जब ये अल्पमत में होते हैं, जब ये बहुमत में आ जाते हैं तो इनको शरिया और दारुल इस्लाम चाहिए।
इतिहास गवाह है कि जहाँ उनका बहुमत और राज आया, वहाँ गैर मुस्लिमों की कत्ल कन्वर्जन किया है, मारकर उनके घर लूट लिए हैं। ये मक्का से शुरू हुआ था।
और पूर्व में मैंने मलेशिया का उल्लेख किया, वहाँ से लेकर स्पेन तक जब उनका बहुमत और शासन आया, गैर मुस्लिम का घर नहीं बचा है, बहन बेटियाँ नहीं बची है, सम्मान नहीं बचा है। उनको सम्मान लोकतंत्र तब चाहिए जब अल्पसंख्यक है, बहुसंख्यक है तब उनको शरिया और दारुल इस्लाम चाहिए।
आगे इन्होंने जो अपने मन में नफरत पाल रखी थी वो बयां कर दी। और जिस उद्देश्य के लिए मंच पर ये जाते हैं, जो प्रोपेगेंडा इनको पकड़ा रखा है कि इसी का झंडा लेकर पूरे देश में तुम्हें घूमना है, वो इन्होंने बयां कर दिया। कह दिया कि आगे आने वाले समय में इस देश की जनसंख्या 160 करोड़ तक जाएगी बढ़ते बढ़ते हुए, और उसके बाद वापस घट जाएगी 100 करोड़ तक। वो जो ये 60 करोड़ कम होने वाले हैं ये सिर्फ हिंदू होंगे, बाकी समुदाय वाले मुसलमान लोग तब तक बहुमत में आ चुके होंगे। हिंदुओं की जन्म दर जो है इतनी कम है, पौने दो के आसपास है, जिसके चलते हिंदू धीरे धीरे लगातार घटता जाएगा और अल्पसंख्यक हो जाएगा अपने ही इस देश में। उस समय पर कोई नहीं रोक सकता भारत को इस्लामिक राष्ट्र बनने में, शरिया कानून यहाँ पर लगाने में, दारुल इस्लाम लाने में।
अगले 75 वर्ष मानी ईस्वी सन 2100 तक भारत की जनसंख्या गिरकर 100 करोड़ हो जाएगी। अभी 142 44 से वो बढ़कर 160 तक जाने वाली है। 160 के बाद गिरकर 100 हो जाएगी, तो 160 से 100 गिरेगी तो 60 करोड़ घटने वाले कौन हैं? वह हिंदू है, मुसलमान नहीं है। मानी हम 100 करोड़ है वह घटकर 60 करोड़ घट जाएँगे, रहेंगे 40 करोड़। और 100 करोड़ में 40 करोड़ हिंदू तो बोलो दारुल इस्लाम बनेगा या नहीं?
अब क्या है ना, 2024 में चुनाव है, इसलिए जितने भी समस्याएँ उठ सकती है, आकांक्षाएँ लोगों की हैं, रोजगार चाहिए भाई साहब हमें, महँगाई से परेशान है, अगड़ती अर्थव्यवस्था से लगातार जद्दोजहद लोग करते हैं, नजरते आ रहे हैं, बचत नहीं हो रही है, जेब काटी जा रही है, तमाम चीज़ों से लोग दिनचर्या की ज़िंदगी में बुरी तरह से कष्ट में फंसे हुए हैं। तो इस तरह के जो सवाल उठे ही नहीं, इसलिए पूरे समाज में इन लोगों को भेज दो अलग-अलग टॉपिक पकड़ाकर। कभी अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद बना रहे हैं, कभी हिंदू रक्षा दल बना रहे हैं, हिंदू रक्षा फोर्स बना रहे हैं, गो रक्षा फोर्स बना रहे हैं, गो रक्षा दल बना रहे हैं। भाई साहब अनेकों तो इन्होंने अपने अपने संगठन के नाम रख लिए और एरिया बांट लिया। इस एरिया में तो देखो मैं ही तांडव करूँगा। किसी को लव जिहाद का टॉपिक पकड़ा दिया, किसी को एक तरीके से नया टॉपिक फंस गया, किसी दुकान वाला दिख गया तो उसको दुकान जिहाद नाम से, कोई मज़ार जिहाद नाम से, कोई ट्रैवलिंग कर रहा है कहीं पर, बीच पर मुस्लिम समुदाय के लोग ज़्यादा बैठे हुए दिख रहे हैं तो वहाँ पर बीच जिहाद चला दिया गया। अलग अलग टॉपिक जहाँ पर इनको मुसलमान दिखते हैं और जिस भी अवस्था में वो दिखते हैं उसी को टारगेट करने लग जाते हैं।
अब राम मंदिर को लेकर बड़ा तांडव ये लोग करेंगे। चौबीस का चुनाव आ रहा, कहेंगे मोदी जी ने देखी इतना अच्छा काम करवा दिया, मोदी जी ने राम मंदिर बनवा दिया, इसलिए मोदी जी को ही वोट देना है। दूसरी सरकारें हैं ना, वो तो सिर्फ मुसलमानों को सपोर्ट करते हैं, कांग्रेस तो मुसलमानों की ही पैरवी एक तरीके से हमेशा ऐसे करती आई है। कांग्रेस तो चाहती है कि यहाँ पर भारत देश मुस्लिम राष्ट्र बने, फिर क्योंकि कांग्रेस की तो पृष्ठभूमि ही इसी प्रकार की रही है, हिंदुओं को वो एक तरीके से देखना ही नहीं चाहती है, हिंदुओं के वो तो दुश्मन है। ये तमाम चीज़ें परोसी जाएंगी। और जितनी जितनी मुख्य मुख्य जगह पर मुख्य मुख्य संगठन के सबसे उच्च पद पर बैठे हुए लोग इस तरह की बातें समाज में जाकर करते हैं, इन लोगों को शर्म आनी चाहिए। क्यों नहीं इन लोगों को संविधान की बातें करनी चाहिए, क्यों नहीं इन लोगों को बेरोजगारी की बातें करनी चाहिए। एक लफ्ज भी इनके मुख से निकलता है जब हमारी महिला पहलवान बेटियों को घसीटा गया था, वो भी तो हिंदू ही थी ना। मणिपुर में जिस तरह से महिला महिलाओं को नग्न करके वहाँ पर घुमाया गया, एक लफ्ज निकला, कितने लोग परेशान हैं। बिल्किस बानो के ऊपर तो ये कुछ बोलेंगे नहीं क्योंकि वो तो इनके एजेंडे में है। जनता बुरी तरह से कराह रही है और इन्हें बिल्कुल शर्म नहीं आ रही, सिर्फ और सिर्फ धर्म का एजेंडा लेकर चल रहे हैं। धर्म के नाम पर जो भी राष्ट्र बनता है उसका क्या हाल होता है, हमारे पड़ोसी राज्य पाकिस्तान से आपको सीख लेना चाहिए।